दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Chat with Surendra Vats के नए एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। 2001 में मैंने direct selling industry को स्टार्ट किया था और उस समय जब हम लोग इनिशियल स्टेज पे थे उस समय किसी ने बताया कि एक व्यक्ति हैं जिन्होंने direct selling industry से हवाई जहाज़ खरीदा है और उनका नाम है Vinaykumar Pandhe. मुझे लगा कि अगर कोई जहाज़ खरीद सकता है तो कार तो हमारे पास भी आ ही जाएगी, क्योंकि उस समय हमारे पास बजाज चेतक स्कूटर था। जिनकी कहानियों ने हमारे जैसे बहुत सारे लोगों को मोटिवेट किया, आज वो पर्सनैलिटी हमारे लिए मेहमान है। मेरे लिए ये बहुत फ़ख्र का समय है, बहुत एक्साइटेड हूँ मैं। सो आइए हम सब लोग मिलकर स्वागत करें Vinaykumar Pandhe, पुणे से हमारे बीच में है। Chat with Surendra Vats में बहुत बहुत स्वागत है सर आप।
नमस्कार जी। आपके बारे में क्या कहूँ, मेरे लोगों ने भी मुझे कहा कि आप अपना नॉलेज काफ़ी सीक्रेट रखते हैं और किसी को देते नहीं हैं, और अचानक आपने हाँ बोल दी। मैंने कहा सुरेंद्र वत्स जी के बारे में सुना तो था, मुझे बात हुई तो ऐसे लगा कि यार पता नहीं जैसे पुराने रिश्ता है कोई, ऐसा लगा कि कोई पुराना दोस्त बात कर रहा है मुझसे।
जी।
तो मैंने अनायास हाँ बोल दिया। एक्चुअली इनके, इनकी जो शख्सियत है, जो व्यक्तित्व है, उसका मैं, उसकी व्याख्या मैं एक शेर में करना चाहूँगा कि किसी को हो न सका उसके कद का अंदाज़ा, मतलब कितना ऊंचा कद है, अंदाज़ा हो न सका। क्यों? किसी को हो न सका उनके कद का अंदाज़ा, वो आसमां था मगर सर झुका के चलता।
Thank you so much sir. आपका जो अंदाज़े बयां है ना विनय सर, वो यूनिक है, अद्भुत है। मैंने अभी तक कितना इंटरव्यू लिया, शायद 235 से ज़्यादा इंटरव्यू ले चुका हूँ मैं, लेकिन आपकी पर्सनैलिटी बिल्कुल अलग है, बल्कि अलग है, यूनिक ही है आप, अलग अंदाज़ है आपका, अलग आपकी पर्सनैलिटी है, वेशभूषा अलग है, स्टाइल अलग है, सब कुछ अलग है। तो बहुत मज़ा आने वाला है व्यूअर्स को, ये मैं श्योर करता हूँ।
पहले आप मुझे यहाँ सवाल पूछेंगे और पहले मैं आपको सवाल पूछूंगा कि आप दस बारह हज़ार लोग बोलते ही इनको लाओ लाओ तो लाते हैं, हमारे लोग तो बिल्कुल नहीं बोलेंगे कि वो जानते कि ये सोशल मीडिया पे जाते ही नहीं अपना नॉलेज बिखेरने को।
सर। जी सर। आप
तो आपने कैसे हमको बुलाया?
देखिए, मैंने जैसे शुरुआत में बोला सर कि आपकी कहानियाँ हमने सुनी थी और पिछले चार सालों में सर, जब से हमने चैनल स्टार्ट किया है विनय सर, जिस व्यक्ति से मैं इंस्पायर हुआ हूँ किसी भी रूप में, उनका मैंने ऑडियो सुना या मैंने कोई वीडियो सुना या उनका कोई किताब पढ़ा, मेरा प्रयास ये रहा कि उनको एक बार लाया जाए।
हम्म। हम्म।
और ऐसे लोगों को लाना आसान नहीं था। जैसे मैं एक एग्जांपल आपको दूं, संतोष नायर।
हम्म।
तो संतोष नायर साहब का मैं बहुत बड़ा फ़ैन था, मैंने बहुत सारी ट्रेनिंगें, पेड ट्रेनिंग प्रोग्राम ली।
हम्म।
तो मेरा एक सपना था कि संतोष नायर साहब को लेके आना है चैनल पे।
हम्म।
अब अप्रोच कैसे करें, उस समय हमारे पास में बहुत सारे सब्सक्राइबर भी नहीं थे।
हम्म।
तो ऐसे एक लिंक बना, राजेश टैगोर जी आए, राजेश टैगोर जी से बड़ी अच्छी मित्रता हो गई, तो उन्होंने नायर साहब को बोला और फिर उनका एक दिन कॉल आया राजेश टैगोर जी का कि मेरी बात हो गई, आप प्लान कर लो।
हम्म।
तो मैं स्पेशली बॉम्बे गया, वहाँ इंटरव्यू शूट करके लेके आया।
हम्म। अच्छा है,
सो उसी कड़ी में आपका नाम था, इतना बड़ा नाम आपका, स्पेशली जो अभी दो चार पाँच दस साल में जो लोग जुड़े हैं वो Vinaykumar Pandhe को शायद नहीं जानते होंगे, लेकिन जो मेरे जैसे पुराने ज़माने के जेलर हैं तो उन्होंने विनय पंदे का नाम सुना है।
पूछिए। हम्म। Vinaykumar Pandhe,
Vinaykumar Pandhe आपका जलवा देखा है सर। तो हम आगे बढ़े, उससे पहले कुछ Compliments आपके कमिंग सून के वीडियो पे आए थे, वो मैं पढ़ना चाहूँगा विनय सर।
अरे छोड़िए, लोगों का प्यार रहता है, सवालों पे चले।
अरे दो दो तीन चीज़ें बोलता हूँ।
हाँ। हम्म।
टाइन सफ़ी मोहम्मद लिखते हैं, ये एपिसोड एक ऐतिहासिक एपिसोड होने वाला है। मोतीराम साहू ने लिखा है, CWSV में फिर से एक बड़ी सीख, बड़ा धमाका, 26 साल का तजुर्बा 26 मिनट में मिलने वाला है। अशोक प्रजापति ने लिखा है, network marketing के शेरों के शेर बब्बर शेर आ रहे हैं। नरेंद्र कुमार ने लिखा है, Vinaykumar Pandhe sir, the man who have created leaders not followers. और लास्ट में पढ़ रहा हूँ शिव साहू का, दुनिया के बेस्ट मोटिवेशनल स्पीकर, मुर्दों में जान डालने वाले network marketing के गुरुओं के गुरु।
हम्म।
तो ये सब बताता है कि लोग कितना आपसे प्यार करते हैं। हालांकि हम सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो जो आपको चाहते हैं वो कितना चाहते हैं।
नहीं, कहीं भी नहीं है। हाँ, चाहते हैं, लोगों का प्यार है।
तो मैं पर्सनली बहुत उत्साहित हूँ सर आपकी अब तक की लाइफ जर्नी को जानने के लिए।
हम्म।
कहाँ जन्म हुआ, एजुकेशन हुई, फिर Direct Selling में कैसे आना हुआ और फिर हवाई जहाज़ कैसे ख़रीदा, वो एक you know बड़ा एक इंटरेस्टिंग मतलब इंटरेस्टिंग स्टोरी है मेरे लिए।
मैं फास्ट जाता हूँ। हम लोनावला में पैदा हुए। जब पैदा हुए थे तो एक बहुत खुशी की घटना हुई। मेरी माँ ने मुझे बाद में बताया कुछ दस साल बाद कि सौ रुपया सैलरी थी पिताजी की, हम तीस रुपये किराए के घर में रहते थे। Eighty one old Khandala, Narmada Bagh old Khandala road, Lonavala.
तो खुशी की घटना ये थी कि मेरे पैदा होने के महीने में उनकी सैलरी सौ रुपये से एक सौ बीस हो गई।
अच्छा।
हमने कहा यार भगवान ने सोचा होगा बीस रुपये की औकात का ही आदमी है। मगर फिर सपने आगे बढ़ते गए और फिर हम प्रोफेशनल सिंगर हो गए। जैसे आवाज़ हार्मोनल चेंज होने के बाद दसवीं के बाद आवाज़ अलग हो जाती है, तब से पहले कभी गाए नहीं। फिर कसूर पटियाला घराने का गाना किया, हम शायर थे और गुलाम अली साहब ने हमारी शायरी गाई और गाने में लगे रहे।
अच्छा।
और फिर सोचा कि मेरा गाना अकीदत से किया है, पानी में सुबह चार बजे इतना पानी में तालाब में खड़े रहो और रियाज करो पटियाला घराना का। तो मैं तो वो कॉफ़ी शॉप में नहीं गाऊंगा, कॉफ़ी शॉप में फाइव स्टार के नहीं गाऊंगा। कन्नम पिल्ले जो फरियाज के वहाँ के ऑपरेशन डायरेक्टर ऑपरेशन थे, उन्होंने कहा कि तुमको साढ़े चार सौ रुपया तनख्वाह है, डेढ़ सौ खाने का कटता है, तुमको मैं चार सैटरडे के बारह हज़ार देने को तैयार हूँ। मुझे तनख्वाह नहीं है, छः हज़ार तनख्वाह है मेरी, तुम बारह हज़ार बोलो नहीं, मैं गाना मेरा ऐसे ऐसे कुछ सनकी था भाई।
हम्म।
आगे बढ़े, फिर माँ हमेशा कहती रहती थी कि एक दिन तू बहुत बड़ा आदमी बनेगा, एक दिन तू बहुत बड़ा आदमी बनेगा। मेरा भाई, मैंने कॉमर्स किया, उस एजुकेशन में जाते जाते आगे भाई तो छोटा भाई साथ साथ छोटा गया यूएस में, और वो कहता रहता था माँ क्या है ये, पढ़ता भी नहीं ध्यान से, कुछ गाना गाते रहता है, घूमते रहता है। मगर माँ कहती रहती, वो माँ ने मुझे जैसे धक्का लात मार मार के ज़बरदस्ती का सपना बना दिया मेरे अंदर कुछ बनने का। ट्रेडिंग में गए, ट्रेडिंग में हमारे चाचा का ट्रेड था, पूरी तरह सो गया था। वहाँ हमने कभी ज़िंदगी में वाइन का ट्रेडिंग, वहाँ नाम भी पता नहीं था। तो एकदम से छः महीने में वो ट्रेड जो है तीसरे चौथे नंबर पे आया पुणे में, सारे आउटलेट शुरू हो गए। फिर हमने छोड़ा वो, क्योंकि हम अपना कुछ करना चाहते थे, होटल लिया। अब पहले ही दिन हमको समझ में आया यार ये गड़बड़ कर दी, ये मेरा काम नहीं है। कस्टमर आए, सेठ एक कुटर एक थम्पस, मतलब एक क्वार्टर एक थम्सअप। मैंने ये क्या कर दिया मैंने यार, ये तो एक दिन उठूंगा मैं, उड़ गए पाँच साल में। पर डेढ़ साल पहले जैसे मैंने कहा इंटरव्यू में कि मैं यूएस गया तो तीन महीने वहाँ रह के मेरे भाई ने बोला कि ये ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है, तो मैंने वहाँ सीखा। फिर यहाँ
ऐसे ऐसे ही गए थे भाई के पास?
हाँ ऐसे ही उसने बुलाया था कि बाबा आ जाओ करके।
अच्छा।
उसके वहाँ अभी चार बंगले, राहुल पंधे उसका नाम है। तो मैंने कहा ठीक है चल, तू बोला रहा था आता हूँ, तेरा विजन बढ़ जाएगा यूएस से देखने के बाद। मैंने कहा ठीक है। तो वहाँ वैसी मुलाकात हुई, वहाँ मैंने कुछ अटेंड की है। और फिर यहाँ आने के बाद मैं, मैं वो नाम लेते नहीं आप इसमें, मैं उसमें नहीं हूँ इसलिए मैं नाम लेता हूँ, तो या तो इसको काट दे। तो वहाँ से जो मैं ओरिजिनल जो गंगोत्री है network marketing, वहाँ से वो सिस्टम एक प्रूवन टाइम टेस्टेड प्रूवन 1959 से उन लोगों ने देखा है क्या करने से गलत और क्या करने से सही होता है। ये कई सालों से उन्होंने बैठा ब्रेनस्टॉर्मिंग करके एक सिस्टम बनाया और फिर उन्होंने जज्ब करके यहाँ एक कंपनी में डाले। तो फिर वो एक सौ स्क्वायर फीट की किराए में थी कंपनी, कोई चाल में रहता था करीब, तो वो एकदम तीन साल में फिर वो छब्बीस हज़ार फुट की खुद की ऑफिस हो गई उनकी, और हमारे हवाई जहाज़ भी आ गए, सिंगल मैन आर्मी थे, नेटवर्क सुप्रीम होते।
नहीं, कब आपने स्टार्ट किया वो कंपनी?
1999।
99 में एक छोटी कंपनी स्टार्ट किया।
हाँ।
और उससे आपने हवाई जहाज़ लिया 2002 में।
2002 में। पहला लिया, 2003 में और तीन लिए।
सर एक ही बहुत था, चार चार क्यों ले लिए?
एक्चुअली हम खींचते चले गए। पहले हमने लिया जेनेर, वो नॉर्मल पेट्रोल पे चलता था, वो टू सीटर था।
अच्छा।
तो फिर हमने कहा यार फोर सीटर चाहिए, तो वन सेवन एट लिया फोर सीटर। फिर मालूम पड़ा कि वन सेवन में मुश्किल से, अभी हम अभी तो हम एटी टू के है वेट से, उस समय हम एक सौ सात किलो के थे।
अच्छा।
तो उसमें बैठेंगे तो पायलट और तीन लोग बैठेंगे, तो सामान नहीं लेके जा सकते थे कहीं।
अच्छा।
एक बार तो ऐसा हुआ कि बेंगलोर में टेक ऑफ करने के बाद पायलट ने बोला सर नहीं लगता है हमको उतरना पड़ेगा करके, फिर दो बैग निकालनी पड़ी।
अच्छा।
मेरे ख्याल से वारंगल की एयर स्ट्रिप थी, वारंगल में कच्ची स्ट्रिप है वहाँ।
हाँ।
तो फिर मैंने क्या किया कि वन एट फाइव लिया, तो वो टेल ड्रैगर था, अच्छा जहाज़ था वो, उसमें काफ़ी सामान लगा, वो लेके मैं सूरत चला गया।
हम्म।
एक छः हज़ार लोगों का स्टेडियम है वहाँ कोई, तो वहाँ आज तक मतलब मेरी कोई भी मीटिंग में मैं पहुँचा नहीं, ऐसा नहीं हुआ। मेरी बीवी हॉस्पिटल में एडमिट है और डॉक्टर बोलता आप जा रहे हैं, मैंने कहा मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मैंने पूना का सबसे बेस्ट डॉक्टर दिया है, मैं यहाँ बैठ के करूँगा क्या, वहाँ टिकटें बिक चुकी है। मैं चला गया और कैप्टन शर्मा ने कहा कि सी we develop हो रहा है, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड होता है, वो दिखता नहीं है, वो रडार को दिखता है सिर्फ, तो वो जहाज़ में रडार नहीं है।
अच्छा। हम्म।
तो वो ऐसा होता है कि पूरा बोइंग है ना, पूरा बोइंग हवाई जहाज़ सात सौ सात, उसको निचोड़ सकता है वो सीवी, निचोड़ सकता है, हाँ वो पूरे जहाज़ को निचोड़ सकता है। तो वो उसमें डॉपलर रडार्स होते हैं, उसको दिखता है वो, तो वो इसमें नहीं है, हम नहीं जा सकते। और एक सेकंड में ऐसा सौ मीटर हवाई जहाज ऊपर होकर नीचे आया, एक सेकंड में ऊपर होकर नीचे ऐसे।
अच्छा आया।
हाँ, तो पायलट ने बोला कि कैनॉट टेक चांसेस, चलिए बंदे सब मुड़ते।
ओके।
और सामने स्टेडियम ऐसा लोगों को वहाँ अनाउंसमेंट हो गया, दिख रहा है जहाज। फिर लौटा, फिर मैंने कहा डॉपलर रडार चाहिए। फिर मैंने ब्रिटेन नॉर्मल आइलैंडर का सोचा, प्लान किया, लेंगे इस मंथ, इस साल की एंड तक ही ले लेंगे, और ले लिया सब। फिर कई लोगों को उसमें उड़ाया, जहाँ जहाँ जाते थे पचास सौ लोगों को उड़ाते।
कितने सीटर थे वो?
टेन सीटर था वो।
टेन सीटर।
हम्म।
दैट्स ग्रेट. तो हवाई जहाज़ ले लिया, फिर कुछ इश्यूज आ गए शायद कंपनी में।
हम्म। कंपनी में इशू नहीं रहा है। एक्चुअली क्या हुआ ना, हम लोग हमको देख के टिके हुए थे।
हम्म।
आप मुझे पूछेंगे जब ना कि कंपनी का चुनाव कैसे करे, तब मैं बोल सकता हूँ, ऐसा पर्टिकुलरली बोलना ठीक नहीं। तो हुआ ये कि उसमें हंड्रेड एल एल नाम का फ्यूल लगता है ये सब जहाज़ों में, वो सिर्फ होता है फ्लाइंग स्कूल के पास, और फ्लाइंग स्कूल के पास है तो अभी यहाँ से मुझे मंगवाना है, नागपुर जाना है तो मुंबई से मंगवाना पड़ रहा है। नागपुर से मुझे कहीं जाना है, अगर समझो छत्तीसगढ़ जाना है, तो फिर कहीं से रात को जीप निकल रही है वो टैंक लेके वो इसका, और एक बार खोलने के बाद वो महीने भर में इस्तेमाल नहीं किया तो फिर डी जी सी एम मानता नहीं उसको, वापस मतलब वेस्ट कर दिया।
फ्यूल लेके आ रही है उसको।
तो मैं तंग आ गया था थोड़ा सा कि ये फ्यूल मिलता ही नहीं कहीं। तो अभी जो मैं दो साल बाद में प्लान कर रहा हूँ वो मैं बिल्कुल दो इसका अपना नॉर्मल फ्यूल, एविएशन फ्यूल जो है, हाँ, तो ए टी एफ फ्यूल जो है ना इसको कहते हैं, वो उसका उसका लूँगा मैं, छोटा चार छः सीटर लूँगा, मगर ट्विन इंजन ऐसे प्लान कर रहा हूँ।
अच्छा, मतलब अभी सपना भी जिंदा है हेलीकॉप्टर वाला।
हम्म हम्म तो किसी ने पूछा भी आपके कि आपके जहाज़ है, जहाज़ लेने के लिए क्या करना चाहिए? लोगों ने कई बार पूछा मुझे कि जहाज़ की प्राइस क्या होती है, मैंने आज तक नहीं बताया। पता है क्यों? मैंने यही कहा, अरे पैसे नहीं लगते जहाज़ के लिए, सपना लगता है। ऐसा कुछ कर दिखाऊंगा कि दुनिया ने नहीं किया हुआ, सपना लगता है। मैंने स्पोर्ट्स कार ली पहली, और कहीं सब लोग देखते रहते, येलो स्पोर्ट्स कार थी ओपन, और पेट्रोल पंप पे मैं गया तो एक ने पूछा, देखो लोग कैसे निगेटिव होते हैं, तो ही बैठ सकते क्या?
<laughs>
मैंने हाँ टेम्पो लूँ क्या? तो लोग ऐसे होते हैं। तुमको सपना चाहिए लाइफ में, कुछ कर दिखाने का सपना चाहिए और उसके लिए अपने आप को झोंक देना चाहिए, बात बनती है, मगर मैकेनिज्म भी चाहिए।
दैट्स ग्रेट. तो आपकी स्टोरी को अगर मैं कट शॉर्ट करके हम आगे बढ़ें सर, आपने जीरो से शुरुआत किया, हेलीकॉप्टर लिए, हवाई जहाज़ लिए, उसके बाद में डायरेक्ट सेलिंग से तो दूर हो गए कई सालों का।
हाँ हम्म। हवाई जहाज छः सात साल का वनवास रहा।
अब फिर ऐसी कौन सी चीज़ थी तो दोबारा आपको डायरेक्ट सेलिंग में लेके आ गई?
मेरे जो पुराने शिष्य थे, जैसे विपुल मकवाना है, अतुल कुमार पाटिल है, अभय पारवेकर, पांचाल, ये लोग मेरे पास आए लोनावाला में, जहाँ मैं प्रोजेक्ट कर रहा था रियल एस्टेट का। और उन्होंने कहा सर इंडस्ट्री में इतनी गंद बची है, हमने इतनी कंपनियां करके देखी है, कहीं आप जैसा एजुकेशन नहीं है प्योरेस्ट फॉर्म में, तो आपको आना पड़ेगा। तो फिर पाँच छः कंपनियों की से बात हुई, वो लोग आके गए, एक चाइनीज़ कंपनी भी आके गई, फिर राजस्थान की एक कंपनी के एमडी आए। तो मुझे समझ में आया अच्छा काम, शुरू करते शुरू कर दिया लॉकडाउन में मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी, छः महीने में एमराल्ड हो गए और डायमंड हो गए तेरह महीने में।
तो दिखा दिया कि अभी भी जान है, टाइगर इज़ बैक।
कैसा ना वक्त वक्त के हिसाब से खेलना आता है।
हम्म।
टाइम सुनील गावस्कर का हो तो उस उस तरह खेला जाता है, मगर जो खेलना जानता है ना वो कोई भी टाइम हो कभी भी वो विराट कोहली बन सकता है।
तो विनय सर, आपने देखिए 26 साल पहले डायरेक्ट सेलिंग की शुरुआत किया था, अभी आपने उसी एनर्जी के साथ में दोबारा शुरू किया।
हम्म, हम्म, हम्म।
क्या बदला इन 26 सालों में? कुछ तरीके बदल गए काम करने के?
छब्बीस सालों में जो हुआ एक्चुअली ये है ना कि जो एक ऑथेंटिक और वर्ल्ड क्लास प्रूवन नॉलेज जो हमने यूएसए में भी और यहाँ भी लिया, तो संख्या बढ़ने से क्या हुआ कि कई विचित्र प्रथाएं अंदर आ गई इंडस्ट्री में। मतलब उस डिसिप्लिन को मेंटेन करना कई अप्लायंस को जमा नहीं, कई अप्लायंस जो है वो डाउनलाइन की तरह वो जो कहते वैसे बहकने लग गए और उसकी वजह से इंडस्ट्री में जैसे गंध जैसी मच गई। कोई भी किसी भी तरह कुछ भी कर रहा है और उसको सिस्टम का भी नाम दे रहा है।
दैट्स ग्रेट. बहुत सारे प्रश्नों की फहरिस्त है विनय।
अरे पूछिए।
आ, मैं कुछ प्रश्न लेता हूँ इनमें से। अखिलेश शर्मा का प्रश्न है, सर बहुत सारे लोग इंडस्ट्री को कुछ महीनों बाद छोड़ क्यों देते हैं?
हाँ देखो, आना जाना लगा रहेगा, मगर सवाल आपका ये है कि क्यों छोड़ देते। उसका कारण ये है सुंदर जी कि उसको क्या दिखा के, कई चीज़ें हैं इसमें, इसको सवाल, उसको पहले तो क्या दिखा के लाया गया है ये नहीं मालूम होगी। दूसरी बात, वो दिखा के लाने के बाद में भी उसके अंदर एक्चुअली सपना है कि नहीं कुछ कर दिखाने का, एक्चुअली मादा है कि नहीं कुछ कर दिखाने का, कि उसको लगा है कि अरे दस लोग तो मैं ऐसे कर सकता हूँ और फिर वो दस, दस लोग दस्तक कर देंगे तो ऐसा हो जाएगा। एक्चुअली है कि नहीं वो उसके अंदर मैं जीतूंगा सीखूंगा करने का, नहीं तो इधर मार के देख लिया, नहीं यार, छोड़ दिया, चलो ऐसे निकल जाते लोग। तो इनको रोका कैसे जा सकता है?
जी।
तो एक डिसिप्लिन नेटवर्क सिस्टम जो समझे अगर हो और ऊपर से लेके सारे एक ही सिस्टम फॉलो कर रहे हो तो वो अपने ऊपर के अप्लायंस से मिलाता है उसको कि आप बात करिए। क्योंकि देखिए, आप एक बात हमेशा याद रखिए कि आपको कभी भी डायमंड जो है ना आपकी फ्रंटलाइन में मिलना मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। वो हमेशा नीचे मिलेगा, क्योंकि आपका वो दोस्त है, पड़ोसी है, पहचान वाला है, वो आपकी सुनने वाला नहीं। अरे हाँ पता है यार भाई, मुझे भी पता है, ऐसे करता रहेगा। तो आपको नीचे मिलने वाला है वो। तो आप जो है, आप फ्रंटलाइन किसी को साइन करते हो, आप उसको मत समझाओ, आप अपने अपलाइन के पास ले जाओ उसको या उसके अपलाइन के पास, तो वो फिर उसकी सुनेगा। हाँ सर, थैंक यू सर, जब वो तारीफ करेंगे उसकी तो वो उसकी सुनेगा। तो अपलाइन के प्रभाव में आएगा, आपके प्रभाव में नहीं आएगा। आपकी फ्रंटलाइन आपका सगा भाई भी होगा नहीं आएगा, दोस्त होगा नहीं आएगा, बीवी होगी तो भी नहीं आएगी। आप अपलाइन को बोलोगे ना कि बाबा बात करना ज़रा उनसे, तो काम बनता है। तो उसको अप्लायंस से उसको समझाना चाहिए, उसको एक विजन दिखाना चाहिए, उसको प्लान कैसे देते हो सिखाना चाहिए, और तुम मुझे दिखा, उसको प्लान शोर बना के रेडी करना चाहिए, और उसको बोलना कि अब एक सपना ले तेरा तेरा कुछ सपना ले, कुछ भी जो तेरा है, और फिर उसका एक डेट डाल, चल मैं हूँ तेरे साथ, मैं करके दिखाऊंगा।
हम्म।
ऐसे उसको रोका जा सकता है। मगर फिर भी लोग किस तरह अंदर आए वो बोलते नहीं है, इसलिए वो कुछ जुआ समझ के आए होंगे तो वो निकल जाएंगे।
बिल्कुल सही है सर। आ, हमारी इंडस्ट्री का मुझे लग रहा है एक नकारात्मक पहलू ये है कि लोग लोगों को जब लाते हैं तो इसमें थोड़ा टिकना पड़ेगा, थोड़ा सीखना पड़ेगा, थोड़ा लोगों की ना को सहन करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो पार्ट कहीं ना कहीं छुपा देते हैं और इससे मिलेगा क्या उसको ज़्यादा हाईलाइट करते हैं, तो व्यक्ति उसी प्रिपरेशन से आता है कि यार ये सब कुछ मिलेगा और ऐसे ही मिल जाएगा, तो वो माइंडसेट होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आने के बाद में जब लगता है कि नहीं यार ये तो लोग सुन ही नहीं रहे हैं, पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं, और फिर उसको लगता है कि यार कहाँ फंस गए, वो छोड़ देते हैं। तो क्या लग, क्या लगता है उसको स्टार्टिंग में थोड़ा प्रिपेयर करना चाहिए हमें व्यक्ति को?
हम्म। मुझे पहले ये बात मैंने कई लोगों से सुनी है आपके चैनल पे भी कि उसको पहले ये समझाना पड़ेगा कि भाई ये आसान नहीं है। मैं महाकाल की कसम खा के कहता हूँ, ये इस दुनिया का सबसे आसान बिजनेस है। मगर आसान की आपकी डेफिनेशन क्या है? एक आदमी को पंद्रह हजार रुपये देंगे, प्लान का सीढ़ी देंगे उसको, बाय हार्ट करके आज जॉब दूंगा पंद्रह हजार का, रोज एक आदमी को प्लान दिखाते रहे, पहचान कौन नहीं हो। वो बोलेगा कितने ज्वाइन होने चाहिए, हम कहेंगे ज्वाइन होने को किसने कहा, तुमको सिर्फ प्लान दिखाने को कहा है, शो द प्लान, और तुम रिकॉर्ड करो वो, और मुझे वो उसका ऑडियो भेज दो, तुमने दिखाया इस आदमी को उसका नाम और पता फोटो डाल के, तो वो तीस लोगों को दिखाएगा पंद्रह हज़ार रुपये के लिए।
भेजो।
दो घंटा लगेगा उसको रोज़ इधर उधर घूमने को, आदमी ढूंढने को, वो दिखाएगा पंद्रह हज़ार के लिए।
जी।
मगर यहाँ क्या होता है ना, यहाँ हम अपना बिजनेस होता है, वो हमारे हाथ में होता है। एक प्लान दिखा दिया, फॉलोअप भी भूल गए, चार दिन बाद भी अभी ये और एक प्लान, ऐसे हम करते हैं। तो आपको टीवी अगर कुछ समझाना है ना, पहले से जो समझाना है ना, तो हम जो समझाते हैं हमारे यहाँ, हाँ वो ये कि भाई देख, तुझे तेरा जॉब नहीं छोड़ना है, ना तुझे जॉब छोड़नी, ना तुझे दुकान छोड़ना है, मगर जो जूम मीटिंग हमारी होती है एजुकेशन की, साढ़े आठ बजे, नौ बजे समझ लो, तो नौ से साढ़े दस, डेढ़ घंटा, शनिवार को मोदी साहब भी आ जाएंगे ना, तब भी बोलना नहीं मेरी ज़िंदगी का इम्तिहान चल रहा है, और कैमरा ऑन करके बैठना, इतना ही करना।
जी।
हाँ बस ऊपर से दिन भर में एक दो घंटा, कभी पंद्रह मिनट निकाल दे, कभी बीस मिनट निकाल दे, ऐसे काम करते करते तुझे निकालने, हाँ, और जो सिखाया जाएगा उसको फॉलो करना है।
महीने में पंद्रह प्लान दो, दो दिन में एक प्लान नहीं दिखा सकता तू, किसी न किसी को किसी को भी दिखा दो। हाँ, वो ज्वाइन होना ज़रूरी नहीं है। ये नहीं कहा है कि महीने में दस लोग ज्वाइन होने चाहिए, पाँच लोग ज्वाइन होने चाहिए, पंद्रह प्लान महीने में बेसिक, दो से पाँच साल में डायमंड जाने के लिए। अभी ये चीज़ें आप करेंगे नहीं और बोलेंगे बहुत मुश्किल है। सर आप मुझे बताइए, एक मीटिंग जूम पे अटेंड करना, रोज़ दिन में एक दो घंटा बीच बीच में निकालना है, ऐसा बाजू में नहीं निकालना है दुकान बंद करके, बीच बीच में निकालना है, कुछ लोगों से बात करनी है, अप्लायंस को पूछना है, उस काउंसिल करना है और लोगों को अपॉइंटमेंट लेके प्लान दिखाना है दो दिन में एक आदमी को, भले रात को नौ बजे खाना खाने के बाद आता हूँ उनके दिखाना है। साहब यही नहीं करते लोग, ये नहीं करके डायमंड जाया जा सकता है, ये करते ही नहीं लोग। और फिर उसको पहले से समझाना चाहिए कि ये आसान है। अरे साहब इससे ज़्यादा आसान क्या हो सकता है साहब, ना आपको जॉब छोड़ना है, ना आपको धंधा छोड़ना है, सिर्फ आपको एक दो घंटा एक सपना चाहिए लाइफ में, उसके लिए वो एक दो घंटा देना है, वही नहीं देते।
That's great,
आप ईमानदारी से बताइए ये सबसे आसान है कि नहीं बिजनेस, इतनी सी चीज़ें की तो <laughs> वही नहीं करते और बोलते आसान नहीं बिजनेस। अरे ये करते नहीं, तुम टीवी देखना है तुमको, अरे तुमको टीवी देखना है।
that's great, wonderful sir. अगला प्रश्न मैं ले रहा हूँ, भाविक परमर का प्रश्न है, Prospect से पेमेंट कैसे निकालें?
हम्म हम्म ये सवाल ही वहां से आता है कि भाविक को लगता है कि हाँ, हाँ मुझे ज्वाइन हो जाएगा तो अच्छा हो जाएगा। ये मन में अपलाइन के स्ट्रेट थिंकिंग चाहिए, ये अगर ज्वाइन हो जाएगा तो उसके लिए अच्छा हो जाएगा। ये जो फीलिंग है ना अंदर कि वो ज्वाइन होगा तो मेरे लिए अच्छा हो जाएगा, तो मुझे पूछ रहे सब पैसे कैसे निकाले, पैसे कैसे निकाले जाते पता है? प्लान दिखा दो कॉन्फिडेंटली, कॉन्फिडेंटली प्लान दिखा दो। लास्ट जहाँ एंड आता है ना, वहाँ बॉल पेन से जो कागज़ लिख रहे हो ना, वो एक ऐसी लाइन जैसे डायमंड पे एंड कर रहे हो, तो डायमंड के बाद डायमंड का जो शब्द खत्म हुआ ना, तो उसमें फर करके खींचो बॉल पेन ऐसा कि वो कागज़ फट जाना चाहिए, तो एनर्जी आ जाती है Prospect में। और उसको पूछो उसकी आंखों में आके डाल के, यार ईमानदारी से सच बताना, तुम्हें प्रोडक्ट अच्छे लगे या प्लान ज़्यादा अच्छा लगा? अभी कहीं ना कहीं उसको उतरना है ना, या तो प्रोडक्ट मुझे वो तुलसी अच्छा लगा बोलने का, और प्लान के बारे में क्या ख्याल है, तो वहाँ जाएगा।
जी।
तो फिर जैसे अभी वहीं आ रहा हूँ मैं, जैसे बोलता है कि नहीं प्लान भी अच्छा ही है, तो चल उतर जा, कहाँ यार पाँच दस हज़ार की बात है ज्वाइनिंग की, उसमें पंद्रह बीस हज़ार के प्रोडक्ट आने वाले, शुरू कर दे, मौका है, ट्राई करते, मैं साथ हूँ, मेरे अपलाइन तेरे साथ में। डर लग रहा है क्या दस बारह हज़ार डालने में, बर्बाद तो नहीं हो जाएगा ना तो? <laughs> अरे नहीं रे ऐसा नहीं। उसको आप कॉन्ग्रेचुलेट करिए, या कैसे लगा प्लान पूछने का उसको, ये कहिए कि welcome to the world of जो भी आपकी कंपनी का नाम है, और फिर उसको इस तरह से मारो, चल पैसे निकाल, क्योंकि एक्चुअली क्या है ना, उसको कभी देगा, कैसे मांगू, कब मांगू, ये नहीं, सीधा उठ के हाथ मिलाना है, जैसे उसने हाथ मिला लिया, फट करके मारा, फटका मारा उसको, फटका मारा, चल पैसे निकाल, क्या सोचता है सात आठ हज़ार के, हाँ देता हूँ देता हूँ देता हूँ करके निकाल के दे, मंदना दूँ ना, हाँ हाँ देता हूँ। सिंपल है, ये तरीका होता है। और वो भी, भी शर्मा के हाँ निकालता हूँ, सुनंदा दे दूँ ना, अरे भाभी जी के सपने हैं, तुम्हारे सपने हैं, मैं जिम्मेदार हूँ, मैं गारंटी लूंगा। कॉन्फिडेंस से निकाला जाता है पैसा साहब। <laughs> मांगू कि नहीं मांगू, हाँ, कल ही तो भी चले, ए ऐसे नहीं होता बिजनेस बॉस, कॉन्फिडेंस दिखना चाहिए।
वंडरफुल, क्या बात है। मतलब दो चीज़ें हो सर, पहली चीज़ तो इंटेंशन हो कि मैं इसको फ़ायदा करने के लिए ही दे रहा हूँ, और दूसरा कॉन्फिडेंस होना चाहिए, सामने वाले को लगे कि यार मेरी ज़िंदगी बन जाएगी इस बंदे के साथ फंस गया तो।
हम्म, हम्म, यस,
That's great sir, wonderful. Mister Parmeshwar Jangde का प्रश्न है, सर आप network marketing में 26 साल से हैं, अगर आपको किसी ने रोका होगा तो उसका जवाब आपने कैसे दिया होगा और कैसे समझाया होगा?
हम्म, हम्म। परमेश्वर, तुम्हारे सवाल में दो एंगल्स है। एक तो तुम ये पूछ रहे हो कि मेरे माँ बाप ने वगैरह रोका होगा तो मैंने कैसे समझा होगा। दूसरा तुम ये कहना चाहते हो कि मैं करने गया और मेरे सारे दोस्त ना ना बोलने लगे, नो बोलने लगे, तो फिर मैंने कैसे किया। तो दोनों का जवाब दे देता हूँ। पहले का जवाब कि अगर घर वालों ने रोका होता तो मैं क्या करता पता है क्या, जब किसी लड़की से प्यार हो जाता है ना तुमको, तो क्या बोलते हो माँ बाप को, पापा हाँ बोल दो वरना मैं लेके भाग जाऊंगा उसको, बराबर है। ये शिद्दत चाहिए नेटवर्क मार्केटर के अंदर, वो शिद्दत चाहिए कि पापा बोलो नहीं तो मैं भाग जाऊंगा, मैं कहीं भी रह लूंगा, कुछ भी खा लूंगा, मगर मैं ये करूंगा, network marketing करूंगा। दूसरी बात, अगर लोगों ने, दोस्तों ने ना बोला है, दोस्तों ने मुझे ना बोला है, तो मैंने उनको कैसे मनाया? मनाया नहीं जाता किसी को। ये कन्विंस द प्लान का बिजनेस नहीं है, सीटीपी नहीं, STP। Show the plan, show the plan, show the plan, show the plan, दिखाते जाओ। यस।
वंडरफुल विनय सर, एक इंटरव्यू में 26 साल का एक्सपीरियंस कैसे समा सकता है? कई सारे इंटरव्यू लेने पड़ेंगे, लेकिन मैं व्यूअर्स से ये प्रॉमिस कर रहा हूँ बहुत जल्दी दोबारा से विनय सर का एक बहुत शानदार इंटरव्यू आपको देखने मिलेगा, बशर्ते कि आप चैनल पे बने रहें।
हाँ,
सो एक बार फिर पूरे व्यूअर्स की तरफ से विनय सर दिल की गहराई से समय निकालने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी शुक्रिया। और मैं भी उसको कहना चाहूँगा कि अगर आप इस वीडियो को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं, सुरेंद्र वत्स जी के लिए कह रहा हूँ, मेरे लिए नहीं, क्योंकि मैं वैसे भी <laughs> बाहर सोशल मीडिया पे नहीं, बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं तो आपको कभी गाइडेंस की ज़रूरत पड़ेगी तो आप मुझे पूछ सकते हैं, सर ये देखिए हमने सुरेंद्र वत्स जी के चैनल को, सारे वीडियोस को लाइक करते हैं, इस चैनल को बड़ा करिए। ये आदमी, इसकी महानता क्या है इस शख्स की, कि मैं, आप मुझे खुदगर्ज कह सकते हैं कि मैं किसी को देता ही नहीं मेरे टीम के अलावा नॉलेज। उससे क्या होता है कि कहाँ कहाँ से मेरे बारे में सुन के लोग अट्रैक्ट होकर हमारे पास आते हैं और हमको एकदम से बड़ा कर देते हैं। तो हम स्वार्थी है कह, कह सकते हैं आप, पर ये एक शख्स है इतना टाइम ये जो हम जैसे लोगों के साथ, बड़े बुजुर्ग लोग यहाँ आते हैं उनके साथ दे रहे हैं, उसमें क्या मिलता है उनको? ऑलरेडी बड़ा डायमंड है, बड़ी टॉप पिन वाला अचीवर आदमी है, उसके बाद भी ये क्या चल रहा है इतना बड़ा स्टूडियो बना के कि ये direct selling industry में जो लोग सीखना चाहते हैं वो लोग आगे बढ़े। मैं ऐसा संत नहीं हूँ, माफ़ कीजिएगा, मगर ये जो ये जो काम कर रहे हैं लोगों के लिए, इसलिए उनको आपको लगता है यूट्यूब पे लाइक के लिए कर रही है। ये जब शुरू किया था वो यूट्यूब चैनल के लिए किया था कि इंडस्ट्री के लिए किया था? ऐसे लोग बिरला होते हैं, ज़्यादा होते नहीं, आगे शायद कोई होगा भी नहीं। और आपके इस काम के लिए साहब मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं, और आप कई लोगों के प्रेरणा स्रोत बने रहेंगे, ये मुझे पूरा विश्वास
Thank you, thank you Vinay sir, आप ज्ञान का सागर हैं और अल्टीमेट नॉलेज है, जितना आप डेप्थ में जाते हैं, समय की लिमिटेशन है, निश्चित रूप से जल्दी मिलेंगे।
है। अरे सब महाकाल।
सो Vinaykumar Pandhe साहब बहुत शानदार पर्सनैलिटी हैं, कहीं गूगल सोशल मीडिया पे गूगल में जाके देखेंगे तो शायद पाएंगे नहीं, क्योंकि उनका जो नॉलेज है, उनके जो you know रिद्धि सिद्धि हैं वो अपनी टीम को ही देते हैं, लेकिन ये उनका बड़प्पन है कि वो आज आपके बीच में आए। और इसी प्रकार आप बड़ी बड़ी शख्सियत से मिलना चाहते हैं तो हर मंगलवार को रात्रि आठ बजे Chat with Surendra Vats पे आप आइए, आपको निराशा नहीं होगी। सो बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा।
अगर आपने अभी तक chat with Surender Vats channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिले और हमारी किसी वीडियो को मिस ना करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके अपना प्यार जरूर दें।